मैं Islamuddin Khan और आप देख रहे हैं prahar times. ठाणे में दो गुटों के बीच में आपस में ही भिड़ंत हुई है, जमकर मारपीट हुई है। कापूरबावड़ी पुलिस ने दोनों गुट के सात से आठ लोगों पर मामला दर्ज किया है। आपको बता दें कि देर रात ठाणे शहर के ढोकाली गांव में दो गुटों में कहा सुनने के बाद मारामारी का मामला सामने आया है, जहां देर रात यह दो गुट आपस में ही भिड़ गए। इस मामले में कापूरबावड़ी पुलिस ने धारा 307 और दंगा भड़काने का मामला दर्ज किया है। बताया जा रहा है कि यह भिड़ंत कापूरबावड़ी के ढोकाली परिसर में दो गुटों के बीच में घटना सामने आई है। फिलहाल इस वक्त मामला शांत है, लेकिन अंदर ही अंदर तनाव जारी है। तस्वीरों में भी आप देख सकते हैं कि पहले एक युवक अचानक सभी के सामने दूसरे युवक को थप्पड़ मारता है, उसके बाद से ही ये दोनों तरफ के गुटों में आक्रामक हो जाते हैं और दोनों तरफ के गुट में यहाँ पर भगदड़ मच जाती है। पुलिस इस पूरे मामले को लेकर जो है आगे भी कानूनी कार्रवाई कर रही है।